दूसर जैसा कि मैंने पहले भी आप लोगों से क्रेटिविटी और स्किल के बारे में एक लेक्चर में बात की थी और मैंने आप से कहा था कि मैं स्किल के बारे में आप से मज़ीड डिटेल में बात करूंगा तो अब मैं आप से बात करने वाला हूँ उन तमाम स्किल्स के हवाले से जो के आपको अच्छा ग्राफिक डिजाइनर बनने में बहुत ज़्यदा मददगार थाबित होंगी दोसो आप लोगों के असानी के लिए इन स्किल्स को मैंने दो कैटेगरी इसके अंदर डिवाइट किया है पहली कैटेगरी है टेकनिकल स्किल्स की और दूसरी कैटेगरी है प्रोफेशनल स्किल्स की तो चले पहले बात करते हैं उन टेकनिकल स्किल्स की जो के एक ग्राफिक डिजाइनर के लिए बहुत इंपॉर्टन हुआ करती है दूसर वैसे तो आप लोगों को मालूम है कि ग्राफिक डिजाइन बजाते खुद एक बहुत बड़ी स्किल की हैसियत रखता है लेकिन इसके साथ कुछ और ऐसी स्किल्स जो हैं वो जुड़ी हुई हैं जो ग्राफिक डिजाइनर के लिए बहुत ज़्यादा हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन्ट हैं इन चार स्किल्स का मैं आप से जिकर करने जा रहा हूँ वो हैं टाइपाग्रफी, फोटाग्रफी, इलस्ट्रेशन और सौफ्ट्रेशन और सौफ्ट्रे स्किल दोस्तों हमने ये जान लिया है कि ग्राफिक डिजाइन के अंदर अलफास का बहुत ज़्यादा एहम करदार है हम जब कोई मैसेज विज्वली कमिनिकेट कर रहे होते हैं तो उनमें हमें अलफास को वर्ड्स को टेक्स्ट की सूरत में अरेंज करना होता है और प्रिजेंट करना होता है अपने डिजाइन के अंदर ताकि हमारा मैसेज क्लियरली पहुंच सके ये जो अलफास को मैनेज करना और अरेंज करना है ये ही है टाइपाग्रिफी और कहा ये जाता है कि एक शक्स अच्छा ग्राफिक डिजाइनर बन गया अगर उसने टेक्स्ट को हैंडल करना सीख लिया लहाजा ग्राफिक डिजाइन में टाइपाग्रिफी की स्किल बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल है इसी तरह से हम लोग जानते हैं कि जब आप कोई पोस्टर या मैगजिनेट वगएरा डिजाइन करते हैं तो उसके अंदर जाहरी बात है हम इमेजिस को भी इस्तमाल करते हैं अपने मैसेज को किमिनिकेट करने के लिए इन इमेजिस को कैप्चर करने का जो प्रॉसेस है जो स्किल है वो स्किल कहलाती है फोटोगरिफी और ये जो फोटोगरिफी की स्किल है ये भी आपके लिए बहुत अहमियत की हामिल है जरूरी नहीं है कि आप बजाते खुद एक प्रोफेशनल फोटोगरिफर हों लेकिन आपको फोटोगरिफी का अंदाजा होना और बेसिक नॉलेज होना बहरहाल एक अच्छा ग्राफिक डिजाइनर बनने में मदद जरूर दे सकता है इसी तरह तीसरी स्किल जिसका अभी मैंने आपसे जिकर किया वो है इलिस्ट्रेशन इलिस्ट्रेशन का मतलब है कोई चीज ड्रॉ करना या स्केच करना दोस्तो ग्राफिक डिजाइनर जब अपना काम शुरू करता है तो वो जब आइडिया सोचने के बाद उसको इंप्लिमेंट करना शुरू करता है तो सबसे पहले वो उसके थांब नेल स्केचिस बनाता है थांब नेल स्केचिस का मतलब है हम अपने आइडिया को विज्यूल की सूरत में चोटे चोटे स्केचिस की मदद से प्रिजेंट करने की कोशिश करते हैं और डिवेलप करने की कोशिश करते हैं लहाज़ आप खुद ही देख लीजिए कि ग्राफिक डिजाइन के अंदर illustration कितनी important skill है जैसे कि मैं आपसे पहले भी जिकर कर चुका हूँ कि ग्राफिक डिजाइन software's के बगार धूरी है Adobe Illustrator, Photoshop और InDesign जैसे जो software's है ये इनके अंदर आपको एक अच्छी skill पैदा करना होगी अगर आप अच्छे ग्राफिक डिजाइनर बनना चाहते है ये तो होगी आपकी वो तमाम technical skills जिनके हवाले से आपको जानना आपके लिए graphic design में बहुत मददगार थाबित होगा चले आएं आप बात करते हैं कुछ उन professional skills के हवाले से जो अगर आप अपने अंदर पैदा कर लें तो आप online freelance marketplaces पे as a graphic designer बहुत असानी से काम्याब हो सकते हैं दोस्तों हमने बिल्कुल शुरू में ये बात जानी कि graphic design का दूसरा नाम है visual communication design लहाजा एक graphic designer के लिए अपने अंदर communication skill को पैदा करना बहुत एहमियत का हामिल है उसके दो रीजन्स हैं एक तो ये कि graphic designer जब visually अपना message convey करने ही कोशिश करता है तो जितनी अच्छी उसकी communication skill होगी उतने ही अच्छे visual communication messages वो create करेगा इसके इलावा जब आप online freelance market places पे as a graphic designer काम कर रहे होंगे तो आपका तालुक बहुत सारे client से होगा आपके लिए जरूरी है कि आप उन clients की requirements को समझें और अच्छे तरीके से समझने के बाद उनको वो designs बना के दें जो उनकी requirement के मताबक हों और बास उकात हमें अपने client को अपने designs के हवाले से थोड़ा सा educate ये communicate भी करना पड़ता है दूसरी एहम professional skill है critical thinking graphic design के हवाले से अगर मैं बात करूं तो problem solving ability हमें मालूम है कि graphic design एक problem solving activity है अगर आप अपने problem को अच्छे तरीके से समझ लें और आपको ये पता हो कि आप जो poster या magazine बनाने जा रहे हैं वो actually बात किस बारे में कर रहा है क्या message communicate करने जा रहा है तो definitely आप अच्छा design बनाएंगे इसके इलावा तीसरी skill है analytical skill तो सो graphic design के लिए बहुत जरूरी है कि वो अपने काम को वक्त के साथ साथ खुद से analyze करता रहे ना सिर्फ खुद से analyze करे बलके client की तरफ से और दूसरे लोगों की तरफ से मिलने वाली criticism को भी नहायत positivity के साथ और मुस्बत रवये के साथ देखे और उस criticism की मदद से अपने designs में बहतरी लाने की कोशिश करे चौती एहम skill है time management skill time management एक ऐसी skill है जो कि तमाम fields के अंदर बहुत ज़दा हमियत की हामिल है जब आप online market places पे as a graphic designer काम कर रही होंगे तो आप अपनी client को उसकी assignment के हवाले से कुछ time देंगे जब आप अगर एक poster design कर रहे हैं तो आप उसको बताएंगे कि मैं ये poster 2 घंटे, 4 घंटे या 8 घंटे में design करूँगा या 2 दिन में design करूँगा आप जो भी time उसको दें, कोशिश करें कि within that time frame वो design अपने client तक पहुँचा दें ताकि आपको उसके साथ reliability और trust का एक रिश्टा बन सके पांचवाँ जो एहम skill है वो है efficiency और updated रहना तो तो ग्राफिक design एक modern field है technical field है और technology से इस field का बहुत ही गहरा तालोग है आप जानते हैं कि technology रोज बारोज अपडेट होती रहती है नई से नई gadgets, नई से ने software's रोज बारोज पार्केट में आते रहते हैं graphic designer के लिए बहुत एहम है कि वो नई आने वाली technologies और software's और skills के साथ updated रहे आखरी skill जो एक graphic designer के लिए बहुत एहमियत की हामिल है वो है quality assurance दोस्तों कोशिश करें कि जब आप एक अपना design मुकमल करने तो उसके उपर बगोर जाइजा लें कि आया कि वो design आपके client की मर्जी के मताबक बहतरीन quality का है या नहीं इसी तरह से आप online market places पे बहुत असानी के साथ graphic design के अंदर अच्छे पैसे कमा सकते हैं झाल